हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, शिक्षा भर्ती जुड़ी कोई भी अपडेट हो मैं आपके पास जरूर लाता हूं। और दोस्तों, जैसे आप देख रहे हैं, चुनाव से पहले शिक्षकों के उनतीस हजार पद भरने की तैयारी, अब शिक्षक बनने का अभ्यर्थियों को बार बार नहीं देनी होगी पात्रता परीक्षा। स्कूल शिक्षा विभाग स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती के लिए जल्द ही नई पात्रता परीक्षा आयोजित करेगा। अगले वर्ष विधानसभा चुनाव से पहले शिक्षक के करीब उनतीस हजार पद भरने की तैयारी है। इसमें स्कूल शिक्षा विभाग के स्कूलों में पंद्रह हजार और जनजाति कार्य विभाग के स्कूलों में चौदह हजार शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। इधर चार साल पहले दो हज़ार अठारह में शिक्षक पात्रता परीक्षा ली गई थी, लेकिन अभी तक शिक्षकों की पूरी तरह से नियुक्ति नहीं हो पाई है। इधर स्कूल शिक्षा विभाग एवं बार दी गई पात्रता परीक्षा को निर्धारित आयु सीमा तक वैध करने की तैयारी में है। इस संबंध में शीघ्र ही आदेश जारी किया जाएगा, यानी अब अभ्यर्थी को बार बार परीक्षा देने की जरूरत नहीं होगी। और ये सबसे अच्छी न्यूज है दोस्तों, क्योंकि बार बार एग्जाम होते हैं तो उससे अभ्यर्थी परेशानी होते हैं। यदि उसने एक बार पात्रता परीक्षा दी है तो वह नौकरी की आयु सीमा तक आवेदन कर सकेगा, उसकी पात्रता परीक्षा की मेरिट के अनुसार विभागीय परीक्षा लेकर नियुक्ति दे सकेगी। यानी कि यहाँ पर एक चीज और दी गई है दोस्तों कि उसकी पात्रता परीक्षा के मेरिट के अनुसार विभागीय परीक्षा लेकर नियुक्ति दी जा सकेगी। स्कूल शिक्षा विभाग के शिक्षकों के सत्रह हजार से अधिक पद खाली है। इसके साथ ही नियुक्ति नहीं होने और शिक्षकों के रिटायरमेंट के कारण हर साल डेढ़ से दो हजार पद रिक्त हो रहा है। सामान्य प्रशासन विभाग ने नियमानुसार शिक्षकों की कमी को पूरा करने स्कूल शिक्षा विभाग हर साल खाली पदों पर पाँच फीसदी पदों पर नियुक्ति करेगा। इससे अधिक पदों पर भर्ती के लिए वित्त विभाग से अनुमति लेनी होती है। इसी के चलते स्कूल प्रतिवर्ष करीबन उनतीस हजार पदों पर ही हर साल नियुक्ति की जाएगी। तो दोस्तों, हर साल यदि उनतीस हजार पद भरे जाते हैं तो भी ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हर साल इतने पद आएंगे तो भी बहुत लोगों को लाभ मिलेगा। आरक्षण में उलझी भर्ती प्रक्रिया। पात्रता परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति होने वाले ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण को रोककर रखा गया है। ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने का मामला कोर्ट में है। कोर्ट फैसला देता है तभी इस वर्ग के सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा, वरना चौदह प्रतिशत पा, की पात्र होंगे। वहीं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दस प्रतिशत आरक्षण का मामला कोर्ट में पहुंच गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो दो बार बढ़ानी पड़ी पात्रता परीक्षा की वैधता। स्कूल शिक्षा की भर्ती के लिए चार साल पहले हुई पात्रता परीक्षा की वैधता दो बार समाप्त हो चुकी है। अब तक दो बार इसकी वैधता बढ़ाई चुकी है। वर्तमान में पात्र अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए दूसरी काउंसलिंग की जा रही है। इन अभ्यर्थियों को इस बारे में उनकी नियुक्ति होने की उम्मीद है। हालांकि वे नियुक्ति के लिए कई बार आंदोलन भी कर चुके हैं, हर बार उन्हें आश्वासन ही मिलता है। दोस्तों, पद वृद्धि के साथ यदि नियुक्ति होगी और नामों की पुनरावृत्ति नहीं होगी तभी ये जो सेकंड काउंसलिंग है वो सफल मानी जाएगी। हर वर्ष होती है पात्रता परीक्षा। हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं उनका भी यहाँ वक्तव्य आया श्री इंद्र सिंह परमार जी का। यहाँ पे लिखा है, स्कूल शिक्षा विभाग की पूर्ति के लिए हर वर्ष पात्रता परीक्षा कराई जाएगी। शिक्षकों को नियमानुसार रिक्त पदों के विरुद्ध पाँच फीसदी पदों पर नियुक्ति दी जाएगी। इसके साथ ही साथ पात्रता परीक्षा की वैधता निर्धारित आयु सीमा तक की जा रही है, यानी एक बार एग्जाम देने तक आप फिर आवेदन कर सकते हैं जो भी भर्तियां होंगी उसमें।
तो कुल मिलाकर दोस्तों नई भर्ती आने वाली है उनतीस हज़ार पदों पर। यहाँ पर वर्ग एक और वर्ग दो की बात की जा रही है और बहुत जल्दी जो है वर्ग तीन की भी काउंसलिंग शुरू होगी, उसके बाद उनकी भी नई भर्ती आ सकती है। जब उनकी काउंसलिंग कंप्लीट होकर ज्वाइनिंग हो जाएगी वर्ग तीन की उसकी, क्योंकि वर्ग एक और वर्ग दो की ये सेकेंड जो है काउंसलिंग चल रही है दोस्तों, उसके बाद उनकी ज्वाइनिंग होनी है और जो भी पद खाली रह जाएंगे उस संबंध में फिर से जो है एक और लिस्ट आएगी, क्योंकि आपको मालूम है कि नाम रिपीट हुए हैं तो अभी जो वर्तमान पद हैं वो भी कंप्लीट नहीं भरे जाएंगे, नहीं होंगे, इसलिए अतिरिक्त सूची भी जारी की गई है। तो दोस्तों कुल मिलाकर आपका यदि स्कोर कार्ड अच्छा नहीं था या आपका अभी तक सिलेक्शन नहीं हो पाया है तो एक मौका और आपको 2023 में एग्जाम देने का मिल रहा है, उसका लाभ तभी उठा सकते हैं जब आप आज से तैयारी करेंगे। यदि आपको तैयारी के संबंध में वीडियो चाहिए, सिलेबस के संबंध में, तो डेफिनेटली आप लिख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि फ्यूचर की तैयारी अभी से यदि करके रखेंगे तभी हम लाभ ले सकते हैं। साथ में पद वृद्धि होनी चाहिए दोस्तों, वो मुहिम लगातार जारी रहेगी, क्योंकि बहुत से भाई बहन जो है ओवरेज हो जाएंगे, अगले एग्जाम वो नहीं दे पाएंगे, तो उनके लिए पद वृद्धि संजीवनी बूटी है। जैसे कि एक भाई हमारे अक्सर लिखते हैं, उनके ही मुझे थॉट याद आ गया कि पद वृद्धि संजीवनी बूटी है उन लोगों के लिए जो कि ओवरेज हो रहे हैं, और हर एक विषय में पद बढ़ने चाहिए, जो उपेक्षित विषय हैं उनमें भी पद वृद्धि होनी चाहिए, जिससे कि इसी स्कोर कार्ड से उन्हें ज्वाइनिंग मिल जाए। ये वीडियो की सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद।